हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम स्वस्थ भोजन और स्वस्थ जीवन के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों, हम सभी के लिए भोजन बहुत आवश्यक है। आवश्यकता के अनुसार भोजन कई प्रकार का होता है। मनुष्य और जीव जंतु भोजन के रूप में गेहूं, चावल, बाजरा, सब्जियां, दूध, जल और फल आदि लेते हैं। उसी प्रकार पेड़ पौधे धूप, हवा, पानी के साथ साथ मिट्टी और खाद के पोषक तत्वों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। संतुलित भोजन क्या होता है और हमें संतुलित भोजन की आवश्यकता क्यों होती है? स्वस्थ रहने के लिए संतुलित भोजन खाना बहुत आवश्यक है। संतुलित भोजन का अर्थ है भोजन में दाल, रोटी, हरी सब्जियां, दूध, फल, सलाद और पानी आदि का उचित मात्रा में होना, जो हमारे शरीर की प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा की ज़रूरतों को पूरा करते हैं। ज़्यादा तले भुने भोजन एवं जंक फूड जैसे कि पिज़्ज़ा, बर्गर, कुरकुरे आदि से परहेज करना चाहिए। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये है संतुलित भोजन। इसमें क्या है? ब्रेड, रोटी, चावल, दाल, दही, फल, सब्जियां, दूध। तो ये सभी क्या है? ये संतुलित भोजन है जिसमें सभी पोषक तत्व होते हैं। मिड डे मील, बच्चों आपको विद्यालय में मिड डे मील दोपहर का भोजन दिया जाता है। वह एक पूर्ण पौष्टिक आहार है। इस भोजन को बनाते समय इसमें संतुलित भोजन के आवश्यक सभी पोषक तत्वों को उचित मात्रा में रखा जाता है। इसलिए आपको विद्यालय में मिड डे मील अवश्य खाना चाहिए। कभी-कभी कुछ बच्चों को खेलते समय चक्कर आ जाते हैं या वे अक्सर बीमार या कमज़ोर रहते हैं। कई बार इसका कारण उनकी खाने पीने की आदतें होती हैं, जैसे कि नियमित रूप से समय पर खाना ना खाना, संतुलित आहार ना लेना और खाना खाने से पहले और बाद में साबुन से हाथ ना धोना आदि। हमें समय पर संतुलित भोजन करना चाहिए और साफ सफाई का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। किसका भोजन कैसा, इट मीन्स किसका कैसा भोजन। बच्चों, आपने चील, कौओं आदि की चोंच और शेर और अन्य मांस खाने वाले जानवरों के दांत देखे होंगे। ये आगे से नुकीले और बड़े होते हैं ताकि वे मांस खा सकें, जबकि मुर्गी की चोंच और हिरन के दांत छोटे होते हैं ताकि वे आसानी से दाना और घास खा सकें।
इस प्रकार मांस खाने वाले जीवों को मांसाहारी और घास या पौधे खाने वाले जीवों को शाकाहारी कहते हैं। चित्र देखकर बताओ कि कौन सा जानवर शाकाहारी है और कौन सा मांसाहारी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बत्तख, कबूतर, चील, गाय, शेर, घोड़ा। तो इनमें बत्तख जो है कैसी है? बत्तख मांसाहारी है, कीड़े मकोड़े खाती है। कबूतर कबूतर जो है ये कैसा है? शाकाहारी है, जो कि दाना जैसे कि गेहूं, चावल, बाजरा इनके दाने खाते हैं। चील मांसाहारी है, गाय शाकाहारी है, ये साग, पत्ते, घास फूस आदि खाती है। शेर मांसाहारी है और घोड़ा घोड़ा शाकाहारी जानवर है। अब बच्चों यहाँ पर लिखेंगे शाकाहारी जानवर कौन कौन से हैं? कबूतर, गाय और घोड़ा। मांसाहारी बत्तख, चील और शेर। बीज का सफर। बच्चों क्या आपको पता है कि किसान अक्सर बीजों से ही अपनी नई फसल उगाता है? बीज हमारे बहुत काम आते हैं। बीज एक जगह से दूसरी जगह पक्षियों, हवा, पानी और इंसानों द्वारा ले जाए जाते हैं। अब हम जानेंगे रोटी की मिठास का रहस्य। जब हम रोटी या चावल को देर तक चबाते हैं तो हमें मुंह में मिठास का अनुभव होता है। यह मिठास भोजन में लार के मिल जाने से बने ग्लूकोज के कारण होती है। खाना क्यों हुआ खराब? तो क्यों हुआ खराब? बच्चों, गर्मियों के दिनों में बाहर रखी सब्जी, रोटी या दूध जल्दी खराब हो जाते हैं। ऐसा उनमें बैक्टीरिया के पैदा हो जाने के कारण होता है, जो बाहर रखे खाने को खराब कर देते हैं। सब्जी, फल और दूध को फ्रिज में रखने पर उनमें बैक्टीरिया पैदा नहीं हो पाते, जिस कारण वे दो तीन दिन तक ताज़े बने रहते हैं। इस प्रकार खाने की चीज़ों को सुखाकर, पकाकर, अचार बनाकर या फ्रिज में रखकर लंबे समय तक खराब होने से बचा सकते हैं। अब बच्चों यहाँ पर है आपके लिए क्रियाकलाप। प्यारे बच्चों, नीचे दी गई खाली प्लेट में अपने मनपसंद खाने की चीज़ों के चित्र बनाइए और अपनी पसंद के रंग भी भरिए। देखते हैं किसकी प्लेट में ज़्यादा संतुलित भोजन है। तो आप यहाँ पर ये जो प्लेट दी गई है इसमें आप संतुलित भोजन, इट मीन्स जो आपको पसंद है उस भोजन की पिक्चर बनाएंगे। अब बच्चों यहाँ पर है नीचे तालिका में दी गई खाने की वस्तुओं ने पौष्टिक व जंक फूड छांट कर लिखिए। तो इनमें से पौष्टिक और जंक फूड कौन कौन से हैं ये छांट कर लिखना है। दही, रोटी, समोसा, दलिया, दूध, बर्गर, गाजर, कुरकुरे, दाल, पिज्ज़ा। तो इनमें पौष्टिक आहार कौन कौन से हैं? दही, रोटी, दलिया, दूध और क्या है? गाजर, दाल। और जंक फूड है समोसा, बर्गर, कुरकुरे और पिज्ज़ा। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.